आज हम बात करने वाले हैं कि रिस्क मैनेजमेंट क्या है, रिस्क को कैसे मैनेज करते हैं, रिस्क क्या होती है। तो आज के हम इस वीडियो में रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बात करने वाले हैं। सो उससे पहले आपसे एक निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हमारा मिशन है इंडिया को फाइनेंशियल अवेयर बनाना, तो आप हमारा उसमें साथ दे सकते हैं। सो आइए चलते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शैलेंद्र और स्वागत है आपका MARKETMYSTERY चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं रिस्क मैनेजमेंट। रिस्क मैनेजमेंट क्या है? देखा जाए तो रिस्क और मैनेजमेंट दो अलग-अलग शब्द हैं। रिस्क का मतलब जोखिम और मैनेजमेंट का मतलब प्रबंधन, यानी किसी जोखिम को प्रबंध करना है, प्रबंधन करना, उसको हम रिस्क मैनेजमेंट कहते हैं। रिस्क मतलब कुछ भी हो सकती है, कोई ऐसा काम जिसके बारे में हमें पता नहीं है, हम करना चाहते हैं। जब हम कोई भी बिजनेस का स्टार्टअप करते हैं, अगर हमें पूरी जानकारी नहीं होती लेकिन हम शुरुआत करते हैं तो इसमें रिस्क है। आप साइकिल चलाना सीखना चाहते हैं, आप बाइक चलाना सीखना चाहते हैं, लेकिन आपको पहले से नहीं आती, अभी आप स्टार्ट करना सीखना, तो इसमें रिस्क है। तो रिस्क कोई ऐसा काम जो आपको पहले से नहीं आता लेकिन आप उसे शुरू करना चाहते हैं, उसको रिस्क बोलते हैं, यानी उसको जोखिम बोलते हैं। वहीं अगर मैनेजमेंट की बात करें तो मैनेजमेंट का मतलब है किसी चीज़ को मैनेज करना, यानी रिस्क को अगर यहाँ पर रिस्क मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं हम तो रिस्क को मैनेज करना। आप मैनेज कैसे करना, अगर आप बाइक चलाना सीख रहे हैं, मान लेते हैं बाइक चला रहे हैं आप, रिस्क है, लेकिन मैनेज कैसे करना, आप अगर हेलमेट लगाएंगे प्रॉपर तरीके से, आप प्रॉपर तरीके से शूज़ पहनेंगे, प्रॉपर तरीके से कपड़े पहनेंगे, तो अगर आप गिर भी जाते हैं तो उतनी चोट नहीं लगेगी, क्योंकि आपने रिस्क को यहाँ मैनेज करके रखा है, आपने रिस्क को कंट्रोल करके रखा है। अब आपका अगर गिर जाते हैं तो सिर में चोट नहीं आएगी, पैर में नहीं लगेगी, ये आपने यहाँ पर रिस्क को मैनेज कर लिया है। तो ऐसे इसको बोलते हैं रिस्क मैनेजमेंट। देखिए, रिस्क एक ऐसी चीज़ है जो हर जगह हर समय हमारे साथ रहती है। रिस्क नहीं होगी तो हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, क्योंकि रिस्क यानी जोखिम होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम जब जोखिम लेते हैं किसी चीज़ के लिए तभी हमें पता चलता है कि उसके आगे कितनी संभावना है, उसके आगे हम और कहाँ तक जा सकते हैं। तो रिस्क यानी जोखिम होना हमारे जीवन में बहुत ज़रूरी है, लेकिन साथ ही साथ अगर उसको हम मैनेज करके चलें तो रिस्क हमारी कम हो जाती है, यानी रिस्क हमारी कंट्रोल हो जाती है, तो चीज़ें बराबर में चलती रहती है। अगर हम रिस्क मैनेजमेंट की बात करें फाइनेंशियल टर्म में, अगर हम शेयर मार्केट से इसको जोड़ें तो शेयर मार्केट में बहुत ज़्यादा रिस्क है, लेकिन वहीं हम उसको मैनेज करके चलते हैं, इसीलिए उसमें टिके रह पाते हैं। आपने कई लोगों के से सुना होगा कि रिस्क मार्केट जुआ है, वहाँ पे पैसा लगाते हैं तो डूब जाता है। ऐसा इसलिए बोलते हैं लोग क्योंकि वो आते तो हैं मार्केट में, अब वो नॉलेज नहीं लेते, रिस्क को मैनेज करना नहीं जानते, चीज़ें समझते नहीं है और आके एक साथ जितना पैसा पूरा लगा देते हैं मार्केट में। उसी समय मार्केट नीचे डाउन हो जाता है या फिर उसमें कुछ हलचल हो जाती है, उसके साथ उनका पैसा सारा का सारा एक साथ चला जाता है, क्योंकि वो स्टॉप लॉस का यूज़ नहीं करते, वो जोखिम जो आ रही है उसको मैनेज करके नहीं चलते हैं, वो उसको पहले से प्लानिंग नहीं करते कि जोखिम को हम कैसे मैनेज करें, अगर हमारा पैसा डूब रहा होगा तो हम किस तरीके से उसको बचा पाए। तो यहाँ पर शेयर मार्केट में रिस्क हमेशा रहती है, लेकिन उसको मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। रिस्क को कैसे हम मैनेज कर सकते हैं, उसको हम एनालाइज करते हैं, उसको हम आइडेंटिफाई करते हैं, उसको हम प्री प्लानिंग से मैनेज कर सकते हैं। जैसे मान लो आपने कोई स्टॉक खरीदा एक, अब आपने देखा कि इस आपने एक पैटर्न देख के, एक चार्ट देख के खरीदा कि ये स्टॉक इतने रेंज तक जा सकता है, लेकिन अब इसमें यहाँ पे कोई कंफर्म करके तो नहीं बताएगा आपको कि स्टॉक ये वाला ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा, लेकिन आपको लगता है कि ये ऊपर जाएगा तो आपने ये स्टॉक खरीद लिया। अब इसमें रिस्क है, अगर नीचे चला गया तो आपका पैसा डूब जाएगा, ऊपर जाता है तो आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा। तो रिस्क ले रहे हैं इसलिए हम ज़्यादा पैसा कमा पा रहे हैं। अब ये ऊपर जाता है तो आपने क्या करा, अब इसको आप चाहते हैं कि इसमें रिस्क है यानी जोखिम है कम से कम हो, तो आपने क्या करा, उसमें स्टॉप लॉस लगा दिया, यानी आपने रिस्क को मैनेज कर लिया। अब रिस्क आपका कम हो गया, क्योंकि अगर स्टॉक का प्राइस नीचे आता है तो आपने नीचे स्टॉप लॉस लगाए, उससे नीचे नहीं जाएगा, वहाँ तक ही आपका स्टॉप लॉस हट जाएगा, यानी उतना ही पैसा जाएगा जितना आपने सोचा है। ऊपर जाएगा प्राइस तो आप स्टॉप लॉस उठा के और ऊपर रखेंगे तो उससे क्या होगा, आपका एक प्रॉफिट भी बुक हो जाएगा। तो यहाँ पर रिस्क आपने कम कर लिया। सो इस तरीके से हम रिस्क मैनेजमेंट को शेयर मार्केट में देख सकते हैं। अगर हम अपने जीवन में देखें तो एग्जाम्पल एक लेते हैं, पॉलिसी का ले लेते हैं। अगर हम लाइफ इंश्योरेंस करवाते हैं, हम अपना हेल्थ इंश्योरेंस करवाते हैं, क्यों करवाते हैं? क्योंकि हम रिस्क कभी भी आ सकती है, जो रिस्क जोखिम है अनसर्टेन है, कभी भी आ सकता है, आपको नहीं मालूम, लेकिन आप उसको मैनेज करके पहले से चल रहा है, क्योंकि आपको मालूम है कि कब आएगा रिस्क। आपने हेल्थ पॉलिसी ली, क्यों ली? क्योंकि आपको मालूम है कि दो लाख रुपए, ढाई लाख रुपए तक हेल्थ पॉलिसी ले ली आपने, हॉस्पिटल में इलाज कभी जरूरत पड़ेगी तो आप कराएंगे तो आपका पैसा नहीं लगेगा। लेकिन आपको नहीं मालूम, अब अगर वो जोखिम नहीं आ रहा है तो, तो आपका जो पॉलिसी का दस हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये दिए वो ही जाएगा। तो आपने रिस्क कितना छोटा करा, यहाँ पंद्रह हज़ार का रिस्क है। अगर आपको लॉस भी होता है तो पंद्रह हज़ार का होगा, लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो उन पंद्रह हज़ार से आप दो लाख, तीन लाख, चार लाख का जो पॉलिसी है उतने का इलाज करा सकते हैं। तो इस तरीके से रिस्क को हम मैनेज कर सकते हैं। एक और सिंपल एग्जांपल से समझ लेते हैं कि रिस्क मैनेजमेंट क्या होता है। जैसे मान लेते हैं आपका फ्रेंड है, आप उसको पैसा उधार दे रहे हैं। अगर आप उसको कितने अच्छे से जानते हैं आपको मालूम होगा, आप उससे ज़्यादा अच्छे से जानते हैं, आपको मालूम होगा उसके बारे में पैसा हमारा लौटा सकता है, नहीं लौटा सकता है, तो आप क्या करते हैं, देख के उसे पैसा देते हैं। अगर आपका फ्रेंड है, आप जानते हैं ये पैसा हमेशा लौटाता है, तो आप चाहोगे उससे ज़्यादा भी पैसा दे दोगे, लेकिन आपको लगता है ये कम लौटाता नहीं है, समय पे परेशान करता है, तो आप उसको कम पैसा दोगे, क्योंकि आपको मालूम है अगर इतना पैसा हमारा समय पर नहीं आया तो आपका काम नहीं बिगड़ेगा। तो आपने क्या करा, यहाँ पर रिस्क को मैनेज कर लिया। आपने आप पहले से मैनेज करके चल रहे हो कि इतना पैसा अगर नहीं आएगा समय पर वापस तो आपका आगे का काम नहीं रुकेगा। तो इसको बोलते हैं रिस्क मैनेजमेंट। तो इस तरीके से रिस्क मैनेजमेंट हर सेक्टर में, हर फील्ड में हम कर सकते हैं, अगर उस चीज़ के बारे में आप पहले से प्लान करें तो। एक और सिंपल एग्जांपल की बात करें, जब हम कॉर्पोरेट में जाते हैं जॉब लेने, जब हम फ्रेशर होते हैं और जॉब को सर्च कर रहे होते हैं, ढूंढ रहे होते हैं, तो तरह तरह की कंपनियों में इंटरव्यू देने जाते हैं, रिज्यूमे डालते हैं, तो कई कंपनियां हमें ऑफर करते हैं जॉब, लेकिन वो हमसे बॉन्ड साइन करवाती है क्योंकि हम फ्रेशर रहते हैं। तो वो बॉन्ड साइन इसलिए करवाती है क्योंकि कहीं आप जॉब को छोड़ के ना चले जाओ। जो बॉन्ड साइन चार साल पाँच साल का होता है, तीन साल से ज़्यादा का ही होता है ज़्यादातर। तो अगर तीन साल का बॉन्ड साइन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आप अभी फ्रेशर हो, आपकी वो ट्रेनिंग के ऊपर इतना सारा खर्च करने वाले हैं, आपको सिखाने वाले हैं, जब आप काम करने लायक हो जाओगे, सीख जाओगे, और उस समय अगर आप जो एक साल बाद, दो साल बाद जॉब छोड़ के चलेगा तो कंपनी का कितना नुकसान होगा। तो कंपनी क्या करती है, अब बॉन्ड साइन कर, उन्होंने रिस्क को मैनेज कर लिया। अगर आप पे वो पैसा खर्च कर रही है सिखाने के लिए, लर्निंग में, ट्रेनिंग में, तो वो आपसे आगे काम भी करवा सके, तो इसलिए उसने रिस्क को मैनेज कर लिया पहले से। तो इस तरीके को बोलते हैं रिस्क मैनेजमेंट। सो ओवरऑल देखें तो रिस्क बहुत ज़रूरी है हमारी लाइफ में, क्योंकि रिस्क नहीं आएगी तो हम अगले नया स्टेप नहीं लेंगे और आगे की संभावनाएं, आगे की अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो नहीं देख पाएंगे, क्योंकि रिस्क आएगी तभी हम आगे बढ़ पाएंगे, और जब हम आगे बढ़ेंगे तो और हमारे सामने अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, और साथ ही साथ हम उसको मैनेज करके चलेंगे तो हमें ज़्यादा नुकसान भी नहीं होगा। क्योंकि अगर वो चीज़ हमारी फेल होती, वो प्लान हमारा फेल होता, तो आप एक calculative risk में बंध जाएंगे, यानी आपको, आपको मालूम है कि आप इतने में नुकसान में बाहर आ गए, फिर अगली बार ट्राई करेंगे। सो रिस्क लेने में संभावनाएं आप आ रहे हैं और नुकसान आपका बहुत कैलकुलेटिव रहता है, क्योंकि आप उसको मैनेज करके चल रहे हैं। सो रिस्क मैनेजमेंट पे हम आगे भी और वीडियो बना सकते हैं। अगर आपको किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट से लेके सेक्टर से लेके आपको रिस्क मैनेजमेंट के बारे में जानना, तो आप हमें प्लीज़ कमेंट करके बताएं, हम उस पर्टिकुलर सेक्टर के ऊपर एक अलग से वीडियो बनाएंगे रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर, जिससे आपको और अच्छे से क्लियरिटी आए। बाकी बेसिक बेसिक मैंने अभी बताया, जिस बहुत ही लेमन लैंग्वेज में जो आपको आसानी से समझ में आ जाए। सो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो दोस्तों परिजनों में शेयर करें, जिससे ये जानकारी उनको भी मिल सके और उनको भी समझ में आ सके कि रिस्क मैनेजमेंट कितना आसान होता है। बैंकिंग और फाइनेंस की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।